दोस्तों मार्केट में अभी भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं ना जो लॉस कर रहे हैं, उनको अभी तक सही डायरेक्शन नहीं मिल पा रहा है एंड बहुत सारे लोग तो ऑप्शन में चले जा रहे हैं एंड ऑप्शन में जाने के बाद में उनका माइंडसेट बिल्कुल यहाँ पे खराब होने की वजह से वो मैनेजमेंट नहीं कर पा रहे हैं। सो मैं आप लोगों के लिए एक लाइव ट्रेड का सीरीज ला रहा हूँ जिसमें कि मैं लाइव ट्रेड करूंगा एंड वहां पे आपको psychology, risk management, capital management, smart entry, कौन से लेवल सबसे ज्यादा वैलिड होता है एंड आप कैसे ट्रेड कर सकते हो उन लेवल्स पे, लाइव इमोशन कि ट्रेड लेने के बाद में कैंडल्स किस तरीके से रिएक्ट कर रहे हैं एंड हम लोग किस तरीके से अपने माइंड को स्टेबल रख रहे हैं, A to Z आपको यहाँ पे एडवांस लर्निंग मिलने वाली है यूट्यूब में। ये सीरीज हम लोगों का डे 1 से लेकर के डे 150 तक का रहेगा, मतलब 150 डेज हम लोग मार्केट में psychology, risk management, capital management, हर एक चीज को बहुत ही एडवांस तरीके से समझने वाले हैं। सो अगर आप लोगों को ये सीरीज अच्छा लगे तो कमेंट करके जरूर बताइएगा। एंड ये 150 डेज में ना आप बहुत ज्यादा मास्टर बन जाएंगे ट्रेडिंग के, बहुत ज्यादा इजी हो जाएगा आप सब लोगों के लिए ट्रेडिंग करना। हर एक दिन के सीरीज को आपको बहुत ध्यान से देखना है एंड नोट डाउन करते जाना है कि मेरा साइकोलॉजी कैसा था, मेरा रिस्क मैनेजमेंट कैसा था, मैंने कैपिटल कितना यूटिलाइज किया एंड उसका परसेंटेज ऑफ प्रॉफिट कितना बना, मेरा जो ट्रेड सेटअप था वो कितना वैलिड था एंड उस ट्रेड में रिस्क कितना था, लाइव में इमोशंस कैसे करके मैंने कंट्रोल किया। A to Z को नोट डाउन करना आप लोगों का काम है, क्योंकि अगर आप लोग खुद को सपोर्ट नहीं करेंगे ना तो इस दुनिया में और कोई भी नहीं है जो आपको सपोर्ट करे। ये चीज मैंने भी सीख लिया है तो आप लोग भी सीख लीजिए। अगर आपको कुछ लाइफ में करना है ना तो खुद के ऊपर में ध्यान दीजिए, खुद आपको करना है वो चीज, ना कि किसी और के भरोसे में रह के आप डिपेंडेंट बन जाओ। मार्केट में मैक्सिमम लोग लॉस क्यों करते हैं? क्योंकि वो मार्केट से प्रॉफिट लेने के लिए आते हैं। ऑब्वियसली बात है, हम लोग भी मार्केट में जो काम करेंगे वो प्रॉफिट के लिए ना करेंगे, लेकिन यहाँ पे डिफरेंस ये हो जाता है कि वो लोग जो मार्केट से लॉस करके गए ना, वो मार्केट से सिर्फ प्रॉफिट लेने के लिए आए थे, अपना हार्डवर्क मार्केट को देने के लिए नहीं। सो इसीलिए मैं ये सीरीज ला रहा हूँ आप लोगों के लिए जिसमें बहुत ज्यादा नॉलेज आपको मिलने वाला है एडवांस तरीके से। सो चलिए आज हम लोग डे 1 सीरीज स्टार्ट करते हैं। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर दीजिएगा वीडियो को। जितने ज्यादा लाइक्स आएंगे ना, मैं ये समझूंगा कि आप लोग बहुत ज्यादा इंटरेस्टेड हैं सीखने के लिए। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। गुड मॉर्निंग एवरीवन, एक और नया दिन एंड एक और नई एनालिसिस के साथ में आप सब लोगों का मैं स्वागत करता हूं। सो आज है थर्सडे, आज एक्सपायरी है। निफ्टी ट्रेड कर रहा है समवेयर अराउंड 19,582 के आसपास में एंड अगर हम लोग banknifty को देखेंगे तो banknifty हम लोगों का ट्रेड कर रहा है 44,700 के आसपास में। banknifty ने एक गैप डाउन दिया हुआ है एंड अगर हम लोग निफ्टी को देखेंगे, यहाँ पे निफ्टी भी सर सेम यहाँ पे फॉर्मेशन में थोड़ा बहुत फॉलिंग की तरफ में बिहेव कर रहा है, ठीक है। एंड मैं आप सब लोगों को बता दूं, ये जो सीरीज मैं स्टार्ट कर रहा हूं ना, जहां पे आप लोगों को Live Market में ऐसी बहुत सारी चीजों के बारे में समझ में आएगा कि कैसे हमें ट्रेड करना है, कहां पे हमें एंट्री करना होता है, क्वांटिटी मैनेजमेंट क्या होता है, मेरी जो साइकोलॉजी है वो कैसी हुई, माइंडसेट कैसा रहा आज के ट्रेडिंग में, ट्रेड कितना ज्यादा रिस्की था, हर एक चीजों के बारे में हम लोग एनालिसिस करेंगे एंड सीखने का कोशिश करेंगे। ओके।
यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन तो वैसे है, बाइंग का सेटअप बन रहा है, देखते हैं किस तरीके से मार्केट प्ले आउट कर रहा है। थोड़ा बहुत ड्राइव होने के लिए छोड़ देंगे मार्केट को, 5 मिनट का टाइम फ्रेम मैंने यहाँ पे लिया है, ठीक है। मार्केट थोड़ा बहुत यहाँ पे ड्राइव होगा, ड्राइव होने के बाद में देखते हैं किस तरीके से मार्केट प्लान कर रहा है। ओके, अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा एंड सीखने का कोशिश कीजिएगा। ओके, सो टाइम हो रहा है 9:51। मार्केट इस लेवल के आसपास में ना थोड़ा सा डिसीजन ले रहा है। अगर आप देखेंगे तो ये लेवल के आसपास में मार्केट थोड़ा बहुत ना डिसीजन प्लान कर रहा है, राइट। हम लोगों ने यहाँ पे बाइंग के लिए प्लान तो किया है, लेकिन पहले इस डिसीजन को अप्रूव होने दीजिए। बायर्स एंड सेलर्स है ना, दोनों यहाँ पे डिसीजन प्लान कर रहे हैं। जब मार्केट डिसीजन प्लान करे ना उस टाइम पे मत घुसिएगा, उसमें दिक्कत हो सकती है आप लोगों की। मार्केट जब डिसीजन प्लान कर लेगा ना उस टाइम पे आप फिर घुस सकते हैं, ठीक है। एंड यहाँ पे अगर हम लोग देखेंगे एज अ सेफ्टी के लिए तो ईएमए के ऊपर में एकदम सपोर्ट पे है मार्केट, ठीक है। एकदम बहुत अच्छा यहाँ पे प्राइस मिल रहा है, ठीक है। 44,753, ठीक है ना। एसएल एंड टारगेट कितना होगा वो थोड़ा सा हमें ध्यान रखना पड़ेगा। एकदम ईएमए के आसपास में, इसीलिए देखिए मार्केट यहाँ पे डिसीजन प्लान कर रहा है, राइट, ठीक है। नीचे थोड़ा बहुत आएगा तो और क्वांटिटी लेंगे हम लोग, एज अ फ्यूचर में करें हम लोग। यहाँ पे वैसे क्वांटिटी मैं ज़्यादा नहीं लेने वाला हूँ, ठीक है। जो क्वांटिटी सभी लोगों के पास में होता है ना। यहाँ पे ऑप्शन बाइंग कुछ दिन बात करेंगे। यहाँ पे काम करते हैं, banknifty अगस्त वाला कितना चल रहा है, एक और वीडियो मैं आप लोगों के लिए डालूंगा कि कम कैपिटल में कैसे फ्यूचर में काम करे, बहुत सेफ प्ले आउट होगा वो। यहाँ पे अगस्त का फ्यूचर में कितना चल रहा है, 90,000 के आसपास का। यहाँ पे अगर 2 लॉट लेते हैं मतलब 30, ठीक है। पहले लॉट साइज 25 का था, अभी 15 का हो गया। अच्छा कैसे भी ना, बहुत अच्छा काम किया, ये चीज़ होना ही चाहिए था, ठीक है। देखते हैं 2 लॉट में करेंगे हम लोग, कितना पैसा हम लोगों का बन सकता है। लेकिन थोड़ा सा कुछ और कंफर्मेशंस मिलने दीजिए, फिर करते हैं हम लोग यहाँ पे काम, ठीक है। यहाँ पे कुछ बातों का देखिए ध्यान रखना ज़रूरी है, जैसे कि हम लोगों का जो भी लॉन्ग पोजीशन हम लोगों ने लिया है, ठीक है, बहुत ज़्यादा ख़राब तो नहीं है लॉन्ग पोजीशन, लेकिन एक ना यहाँ पे छोटा सा व्यू मुझे दिख रहा है लोअर लो के तरफ में, लेकिन मार्केट का ट्रेंड भी हायर हाई के तरफ में है, ये भी लोअर लो के तरफ में दिख रहा है। यहाँ पे जो मार्केट ने फॉल दिया ना, lower high lower low lower high then again fall, क्या ये चीज़ कंटिन्यू करना चाह रहा है मार्केट? अगर ये कंटिन्यू करेगा तो फिर लॉस के अलावा कुछ नहीं रहेगा हम लोगों के हाथ में, ठीक है ना। अभी हम लोगों को कुछ प्रॉफिट चल रहा है। देखिए क्या है ना, एक्चुअली यहाँ पे स्ट्रेट को इनिशिएट करने के पीछे में ये वाला मोशन भी कहीं ना कहीं सपोर्ट कर रहा है, ठीक है। अब ये मोशन सपोर्ट कर रहा है एंड यहाँ पे छोटा सा ही मोशन सपोर्ट नहीं कर रहा है, थोड़ा सा, मतलब मार्केट पता क्या करेगा यहाँ पे, मार्केट डिसीजन प्लान करेगा एक और कुछ, ठीक है ना। ये देखिए थोड़ा बहुत ना ईएमए डायनामिक रेजिस्टेंस दे रहा है, तो थोड़ा सा ना अगर ईएमए सपोर्ट कर ले, ये देखिए हाँ ईएमए के ऊपर में जा रहा है, बस यही चीज़ था, ईएमए के ऊपर में चले जाए तो बहुत अच्छा हमें रिजल्ट देखने को मिलेगा। और ये 2000 का प्रॉफिट बहुत इजीली, ठीक है। देखते हैं कितना हम लोगों का यहाँ पर रिस्क टू रिवॉर्ड मेंटेन होता है। हम लोगों ने लिया है समवेयर अराउंड ये लेवल के आसपास में कहीं, है ना। एंड सर ये क्या चीज़ है, what is this, what happening, ये क्या हो रहा है यहाँ पे? इतना मतलब वोलेटिलिटी, सेलर्स आ गए मार्केट में, रियली, ओ my God.
No, God, please, no, no!
देख सकते हैं आप। इसीलिए सर ये सीरीज़ मैं लाया हूँ आप लोगों के लिए, बहुत मज़ा आएगा, ठीक है ना। छोटे छोटे वीडियो बनाऊंगा आप लोगों के लिए, लेकिन बहुत मज़ा आएगा। चलिए 100 पॉइंट्स का लगा देते हैं सर, नहीं तो बहुत रिस्क में पड़ जाएंगे, फिर हम लोग दिक्कत में पड़ जाएंगे। ऐसे मार्केट में ट्रेड वगैरह नहीं करना है, ठीक है। ऐसे मार्केट से बच के रहिएगा। देखिए फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट लिया है तो फिर भी हम लोग स्टेबल है यहाँ पे, नहीं तो क्या होता ना हम लोगों का, वो तो आपको पता ही है, ठीक है। देखते हैं कितना हम लोग यहाँ पे जो है प्रॉफिट या रिस्क ले सकते हैं। इसकी विजिबिलिटी थोड़ी सी कम कर देंगे। देखिए वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे, जो जो नॉलेजेबल पार्ट्स होंगे उसी को मैं यहाँ पे समझाने का आप लोगों को ट्राई करूँगा। ओके, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे, ये सीरीज़ अगर कंटिन्यू मैं करूँ, अगर आपको कुछ सजेशन है तो बताइएगा ज़रूर। हाँ, वेट करेंगे। सो यहाँ पे फाइनली हम लोगों को मूवमेंट मिल चुका है। आप देख सकते हैं ट्रेड को स्क्वायर ऑफ करना है, टारगेट से ज़्यादा ही पैसा मिला, ठीक है। ये प्लेस क्यों हुआ? हाँ चलिए, ओहो प्रॉफिट कम मिल गया, सिट। 4500 के आसपास का प्रॉफिट दिख रहा था, कम क्यों मिला? सिट मैन, थोड़ा सा मिल जाता पैसा। चलिए 1000 रुपये प्रॉफिट कम हो गया। सोच रहे हैं आप लोग, 1000 रुपये कम होना ना बहुत बड़ी बात है ट्रेडर्स, मतलब इतना ख़राब लग रहा है ना। चलिए ठीक है, देखिए क्या है ना, ख़राब लगने वाली बात तो होगी ही, आप लोग भी स्क्वायर अप करते हैं। चलिए टारगेट से ज़्यादा ही पैसा मिला वो भी हम लोग मानते हैं, लेकिन यहाँ पे ना एनालिसिस को समझने का ट्राई कीजिएगा। ये जो डिसीजन मार्केट ने प्लान किया ना, देखा आप लोगों ने क्या एनालिसिस था, डिसीजन जो मार्केट ने प्लान किया, इसके ब्रेकआउट पे एकदम से मार्केट ने क्विक मूव दे दिया। देखिए जो भी आप ट्रेड फाइंड आउट करेंगे ना, आप जो भी ट्रेड फाइंड आउट करेंगे उसमें अगर मार्केट आपका साथ दे रहा है ना, मतलब मार्केट खुद कह रहा है कि ऐसा करने से वैसा होगा, तो उस ट्रेड में ना विनिंग परसेंटेज बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। अगर आप देखेंगे तो ये देखिए EMA support किया मार्केट को। हाँ, अगर EMA के नीचे में आ जाता ना तो आप कह सकते थे कि और ज़्यादा वीकनेस की तरफ में मार्केट जाने की प्रोबेबिलिटी था, बट कहीं ना कहीं यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो जितना सेलर्स थे उतना बायर्स भी थे। लेकिन ये जो कैंडल यहाँ पे क्रिएट हुआ ना, ये बहुत शॉकिंग कैंडल था ट्रेडर्स। यहाँ पे ना हेवीली डिसीजन प्लान हुआ मार्केट में। प्रॉफिट तो हम लोगों को आज नहीं तो कल बड़ा मिल जाएगा, लेकिन यहाँ पे ना साइकोलॉजी को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसलिए मैं ये सीरीज आप लोगों के लिए लाया हूँ। अगर आप लोगों को आज का वीडियो अच्छा लगे, कुछ सीखने को मिले, लाइक ज़रूर कर दीजिए। मिलते हैं एक और नेक्स्ट वीडियो के साथ में। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much, take care.